Hello, welcome to my channel da Blue Planet. आज हम पढ़ेंगे Food Chain. जैसे कि हमें पता है कि सब जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनको एनर्जी और न्यूट्रिएंट्स चाहिए होते हैं ताकि जो उनका बायोलॉजिकल वर्क है, जैसे ग्रोइंग करना, मूविंग करना, रिप्रोड्यूसिंग करना और बॉडी को मेंटेन करना, ये सारी चीज़ों के लिए क्या चाहिए होता है, न्यूट्रिएंट्स एंड एनर्जी की ज़रूरत होती है। तो ये न्यूट्रिएंट्स एंड एनर्जी जो है कौन प्रोवाइड करता है, फूड। क्योंकि फूड में क्या होता है, न्यूट्रिएंट्स, एनर्जी एंड न्यूट्रिएंट्स होते हैं। तो transfer of energy and nutrients takes place through a series of steps. और ये जो एनर्जी और न्यूट्रिएंट्स का ट्रांसफ़र होता है ये सीरीज़ ऑफ स्टेप्स के थ्रू होता है, जिसको हम बोलते हैं Food Chain. और हर एक Food Chain जो है इसमें कुछ स्टेप्स होते हैं, लेवल होते हैं या लिंक होते हैं, उनको हम बोलते हैं ट्रॉफिक लेवल्स। तो ट्रॉफिक लेवल्स क्या होते हैं, ये स्टेप्स या स्टेजेस होते हैं Food Chain की। तो ग्रीन जो प्लांट्स होते हैं, जिनको हम और क्या बोलते हैं, प्रोड्यूसर भी बोलते हैं या ऑटोट्रॉफ्स भी बोलते हैं, ये फर्स्ट ट्रॉफिक लेवल पर होते हैं। और ये क्या करते हैं, सन की रेडिएशन ऑब्जर्व करके उसको कन्वर्ट करते हैं इनटू, ट्रांसफ़र करते हैं इनटू केमिकल एनर्जी में, जो कि फिर अवेलेबल होती है फॉर अदर ऑर्गेनिजम्स के लिए। तो हम ये कह सकते हैं कि प्लांट्स क्या करते हैं, ग्रीन प्लांट्स दूसरे ऑर्गेनिजम्स के लिए खाना सिंथेसाइज करते हैं, अपने लिए भी दूसरों के लिए भी। तो ये ऑटोट्रॉफ्स भी इनको बोलते हैं जो अपना खाना खुद बनाते हैं। तो दूसरा जो होता है हर्बीवोर्स आता है। हर्बीवोर को प्राइमरी कंज्यूमर भी कहते हैं, जो क्या करते हैं, प्लांट्स को खाते हैं, इनको प्लांट ईटर कहा जाता है। और ये सेकंड ट्रॉफिक लेवल पे होते हैं, इनको प्राइमरी कंज्यूमर कहा जाता है या सेकंड ट्रॉफिक लेवल। इस इन चीज़ों को याद करने के लिए आपको पहले एक Food Chain ड्रा करना चाहिए और वहाँ से आप इजीली क्या है याद कर सकते हैं कि ग्रास जो है, जो कि प्रोड्यूसर है, वो फर्स्ट, फर्स्ट ट्रॉफिक लेवल पे है, ग्रास ऊपर सेकंड ट्रॉफिक लेवल पे है, फ्रॉग थर्ड ट्रॉफिक लेवल पे है, फोर्थ ट्रॉफिक लेवल पे स्नेक है और फाइव ट्रॉफिक लेवल पर हॉक है। इसी तरीके से आप देख सकते हो कि जो इसमें Food Chain में प्राइमरी कंज्यूमर कौन सा है, क्योंकि ये जो ग्रास है ये प्राइमरी कंज्यूमर तो नहीं है, ये प्रोड्यूसर है, इसलिए प्राइमरी कंज्यूमर जो है वो ग्रास होपर है, secondary consumer frog, tertiary consumer snake और क्वाटरनरी कंज्यूमर क्या है, हॉक है। ये इस तरीके से आप Food Chain से खुद को खुद आसानी से याद कर सकते हैं, तो याद उसमें फिर आपको ईजिली याद भी रहेगा।
तो देखें हर्बीवोर को क्या फिर क्या होता है, सेकेंडरी कंज्यूमर खाते हैं, जैसे ये सेकेंडरी कंज्यूमर है जिसको हम कार्निवोर कहते कहते हैं, ये फिर हर्बीवोर्स को खाते हैं और ये थर्ड ट्रॉफिक लेवल पे होते हैं, जैसे हमने बात की पहले। तो फिर क्या होता है, फिर सेकेंडरी कंज्यूमर्स को फिर क्या कौन खाता है, बिगर कार्निवोर जैसे स्नेक वगैरह, जिसको बोलते हैं टर्शरी कार्निवोर्स, ये चौथे लेवल पर होते हैं। और इस तरीके से एक प्रोसेस फिर चलता रहता है। लेकिन क्या होता है, ज़्यादा लंबे Food Chain होते नहीं है, शॉर्ट Food Chain ही जो है वो सक्सेसफुल होते हैं इकोसिस्टम में। तो डेफिनेशन थोड़ी सी हम पढ़ लेंगे Food Chain की क्या होती है, इंपॉर्टेंट है कि transfer of food energy from the producer through a series of organisms. इसमें Food Chain में क्या होता है कि फूड की एनर्जी जो है ट्रांसफ़र होती है प्रोड्यूसर से, जो कि ग्रीन प्लांट्स होते हैं वहाँ से सीरीज़ ऑफ ऑर्गेनिज्म से, सीरीज ऑर्गेनिज्म हो गया जो प्रोड्यूसर को खाएँगे, जैसे हर्बीवोर, फिर कार्निवोर्स, फिर डिकम्पोजर, जिसमें क्या होता है रिपीटेड ईटिंग होती है एंड बीइंग ईटन होता है, उस चीज़ को बोलते हैं हम Food Chain. या इसको सिंपली भी हम डिफाइन कर सकते हैं, the chain of eating and being eaten away is known as food chain. जिसमें क्या होता है, ऐसा चेन जिसमें एक ऑर्गेनिज्म किसी को खाता है और उसको कोई और खा लेता है, तो उस चेन को, उस चेन को क्या, सीक्वेंस को हम क्या कहते हैं, Food Chain. प्रोड्यूसर यहाँ पर क्या करते हैं, सन की रेडिएशन को, एनर्जी को अब्जॉर्ब करते हैं और उसको ट्रांसफॉर्म करते हैं इनटू केमिकल एनर्जी के फॉर्म में, और इस प्रोसेस को बोलते हैं, और अपना खाना सिंथेसाइज करते हैं, और इस प्रोसेस को बोलते हैं हम फोटोसिंथेसिस। तो ऑकरेंस ऑफ Food Chain फिर क्या होता है, तो फूड अकर करते हैं अलग अलग जगहों पर, अगर जैसी जैसी जैसी, तो इस तरीके से ऐसे Food Chain जो लैंड पर अकर करते हैं उनको टेरेस्ट्रियल Food Chain कहते हैं। जैसे ग्रास, ग्रास को ग्रास होपर खाएगा, फिर ग्रास होपर को फ्रॉग खाएगी, फ्रॉग को स्नेक और स्नेक को हॉक। जहाँ सिंपल है ग्रास, डियर और टाइगर आप देखते हैं, तो ये वैसे जो है ये टेरेस्ट्रियल Food Chain है। और ग्रास लैंड होता है जो टेरिटरी पर, लैंड पर, उसको ग्रास लैंड Food Chain भी हम कहते हैं, वहाँ से ये एग्जांपल ली है। दूसरा Food Chain जो होता है वो जो वाटर में एग्जिस्ट करता है, ऐसे Food Chain को बोलते हैं एक्वेटिक Food Chain. ये शुरू होता है फाइटोप्लैंक्टन से, जो स्मॉल माइक्रोस्कोपिक प्लांट्स होते हैं वहाँ से, फिर स्मॉल एनिमल्स खाते हैं इनको जू प्लैंक्टन, फिर स्मॉल फिश खाती है और स्मॉल फिश को लार्ज फिश खाती है। तो ये क्या होता है, एक्वेटिक Food Chain होता है जो पानी में एग्जिस्ट करता है। इसी तरीके से क्या है कि आप सिंपल जो एग्जांपल है वो तो याद करके थ्योरेटिकल एग्जाम्स में कर सकते हैं, लिख सकते हैं, नंबर ले सकते हैं, लेकिन कॉम्पिटिटिव की जब तैयारी करेंगे तो तब आपको बहुत सारे Food Chain को पढ़ना चाहिए। तो फिर क्या किसी तरह का भी क्वेश्चन आ सकता है और ये ना हो कि आप Food Chain सारा पढ़ के जाएँ और वो एग्जाम्पल कुछ ऐसी आ जाए तो आपका क्वेश्चन फिर गलत हो जाए। तो इसमें ये क्वेश्चन आया था UGCNET में पहले कभी प्रीवियस में, तो यहाँ पर पूछा था एक सीक्वेंस बताओ कि कौन सा राइट है। तो ये वाला राइट था जिसमें अलगी जो है उसको कौन खाता है, डे-, डेफनिया, ये जू प्लैंकटन है, उसको ड्रैगन फ्लाई खाता है, ड्रैगन फ्लाई निम्फ, और ड्रैगन फ्लाई निम्फ को एक लिजर्ड होती है न्यूट, वो खाता है, और इस लिजर्ड को ये रेप्टाइल होती है न्यूजर्ड भी, और ग्र-, स्नेक भी रेप्टाइल में आता है, तो फिर इस लिजर्ड को स्नेक खाता है। तो इस तरह का, का सीक्वेंस था जो, तो ये एग्जांपल है कि आपको किस तरीके से कहाँ तक की स्टडी करनी है। तो फाइटोप्लैंक्टन थोड़ा पढ़ लेते हैं और थोड़ा जू प्लैंकटन की डेफिनेशन और क्या है। ये फाइटोप्लैंक्टन जो है ये ग्रीक दो वर्ड्स होते हैं ग्रीक के, ये फाइटो जिसका मतलब होता है प्लांट और प्लैंकोस जिसका मतलब होता है वंडर करना और ड्रिफ्ट होना, वहाँ से ये लिया गया है। प्लांट्स जो ड्रिफ्ट करते हैं, मूव करते हैं, हैं और उस वहाँ से ये बड़ा बड़ा फाइटोप्लैंक्टन्स। और ये क्या होता है, फ्लोरा होता है प्लांट्स, फ्लोरा क्या होता है, ग्रुप ऑफ प्लांट्स जो कि फ्री फ्लोट करते हैं पानी पे। ये ऑफन मैन्यूट ऑर्गेनिज्म होते हैं, छोटे ऑर्गेनिज्म होते हैं जो कि वाटर करंट के साथ क्या करते हैं, ड्रिफ्ट करते हैं। और इनमें क्या होता है कि ये जैसे, अ, लैंड की जो वेजिटेशन होती है, प्लांट्स होते हैं, ये भी प्लांट्स होते हैं, तो ये भी फोटोसिंथेसिस करते हैं जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड को ऑब्जर्व करके ऑक्सीजन को रिलीज़ करते हैं और खाना बनाते हैं। इसमें जो एग्जांपल है जनरली कि अलगी, जो ज़्यादातर अलगी की ग्रुप्स हैं वो आते हैं इसमें, जैसे diatoms, dinoflagellates, cyanobacteria, these are the examples of phytoplanktons. Next क्या आता है, जू प्लैंकटॉन्स क्या होता है, तो ये जू प्लैंकटॉन भी ग्रीक वर्ड्स जोन और प्लैंकटोस से ड्राइव किया गया है। जोन का मतलब होता है एनिमल और प्लैंकटोस जैसे हमने पढ़ा, वंडरर और ड्रिफ्ट जो होता है ड्रिफ्टर उस बोलते हैं। ये भी क्या होते हैं, छोटे क्या होते हैं, टाइनी एनिमल्स होते हैं छोटे, जो डायरेक्टली फीड करते हैं फाइटोप्लैंक्टन्स को। तो इनको हम क्या बोल सकते हैं कि ये हर्बीवोर होते हैं। और सच एज इनमें भी जो कुछ हर्बीवोर होते हैं, कुछ छोटे स्मॉल जू प्लैंकटन वो भी होते हैं, लेकिन कार्निवोर भी होते हैं, लेकिन हम कर रहे हैं यहाँ पर Food Chain में ज़्यादातर क्या करते हैं, हर्बीवोर की ही एग्जांपल आती है। तो इसमें एग्जांपल है जैसे कुछ प्रोटो-, प्रोटोजोन, क्रस्टेशियंस, एग्स और कुछ लार्वाज होते हैं एक्वेटिक एनिमल्स के, ये इसकी एग्जांपल्स है। और अंटार्कटिका में जू प्लैंकटन जो होता है उसमें क्रील एक इंपॉर्टेंट जो है एग्जांपल है, जो क्या होता है जू प्लैंकटन का ही टाइप है।
अब अंटार्कटिका Food Chain का भी क्वेश्चन आ सकता है, जैसे ऊपर भी एक एग्जांपल ली हमने कि किस तरह का क्वेश्चन आया हुआ था और अंटार्कटिका Food Chain आ जाता है तो इसमें अलग अलग Food Chain है जो आप देख लेंगे यहाँ पर एक स्क्रीन को रोक कर पास करके कि फाइटोप्लैंक्टन को खाएगा क्रिल, क्रिल को सिल्वर फिश, सिल्वर को फिश को पेंगुइन, पेंगुइन को लेपर्ड सील और फिर किलर व्हेल। जब फाइटोप्लैंक्टन को स्क्विड खाएगी, स्क्विड को एलिफेंट सील, एलिफेंट सील को किलर व्हेल। या इस तरीके से आप कोई भी देख सकते हो, बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। फाइटोप्लैंक्टन को क्रिल, क्रिल को ब्लू व्हेल। तो ये आप एग्जाम्पल्स देख लेंगे और ये चीज़ हम फूड वेब में भी पढ़ेंगे, उसमें और भी क्लियर होगा। तो Food Chain के जो टाइप्स कितने होते हैं, जनरली तो दो टाइप्स हम बुक्स में देखते हैं, लेकिन कभी भी किसी किताब में मतलब बुक्स में जो है कुछ किताबों में तीन भी दिया हुआ है, थ्री टाइप्स भी हैं, तो मैंने सारे कवर करने की कोशिश की है। तो पहला जो आता है Food Chain वो आता है ग्रेजिंग Food Chain, जो कि स्टार्ट होता है ग्रीन प्लांट से, फिर जाता है हर्बीवोर्स और हर्बीवोर्स से कार्निवोर्स। इस तरह का Food Chain जो है वो डायरेक्टली डिपेंडेंट होता है सोलर रेडिएशन पर। तो इसमें क्या होता है कि ये जो है ये मोस्ट कॉमन होता है, ज़्यादातर इसी तरह का Food Chain जो है इकोसिस्टम में ज़्यादा कॉमन होता है, जिसमें एग्जांपल है जैसे ग्रास को डियर खाता है, डियर को टाइगर। जब एक्वेटिक Food Chain में देख लेंगे फाइटोप्लैंक्टन, जू प्लैंक्टन, स्मॉल फिश और लार्ज फिश। तो ये ग्रीन प्लांट से शुरू होता है, जो आपने इंपॉर्टेंट ये चीज़ याद रखनी है कि ग्रेजिंग Food Chain कहाँ से शुरू होता है, ग्रीन प्लांट से, क्योंकि प्लांट्स की ही ग्रेजिंग होती है। ये याद करके आपने फंडा करके याद करना है। तो इसमें कई स्टूडेंट्स उसको गलती कर देते हैं कि ग्रेजिंग और डेट्राइटस में। दूसरा आता है डेट्राइटस, जिसको सेप्रोफिटिक, सेप्रोफिटिक Food Chain भी बोलते हैं। इस तरह का Food Chain कहाँ से शुरू होता है, डेड ऑर्गेनिक मैटर से। डेट्राइटस Food Chain कहाँ से शुरू होता है, डेड ऑर्गेनिक मैटर से। फिर क्या होता है, यही चीज़ आपने याद रखनी है कि फिर इसको माइक्रो ऑर्गेनिजम्स खाते हैं, फिर आगे उनको प्रेडेटर खा लेते हैं। तो इस तरह का जो Food Chain है वो डेट्राइटस Food Chain होता है। इस तरह के जो Food Chain होते हैं ये डिपेंडेंट डायरेक्टली सन रेडिएशन पर नहीं होते, सन एनर्जी पर डायरेक्टली नहीं डिपेंडेंट होते। तो इसमें एग्जांपल है डेड ऑर्गेनिक मैटर को फंजाई खाएगा और फंजाई को फिर बैक्टीरिया खा लेगा। जहाँ लीफल लीफ लिटर है उसको अलगी खाएगी, फिर क्रैब्स, क्रैब्स को स्मॉल फिश, फिर लार्ज फिश। तीसरा जो है वो आता है पैरासिटिक Food Chain. और जनरली क्या होता है कि हमने ये Food Chain जो होता है ये लार्जर ऑर्गेनिजम्स होते हैं, वहाँ से स्मॉलर की तरफ जो है ये चलता है। एक चीज़ तो हम ये देखते हैं। और जो लार्जर एनिमल्स होते हैं यहाँ पर उनको हम होस्ट कहते हैं, और उन होस्ट में छोटे ऑर्गेनिजम्स रहते हैं, एनिमल्स रहते हैं और अपना खाना वहाँ से कंज्यूम करते हैं होस्ट की बॉडी से, तो उनको बोलते हैं पैरासाइट्स। जो स्मॉलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो होस्ट में रहते हैं और खाना वहाँ से कंज्यूम करते हैं उनको बोलते हैं पैरासाइट्स।
तो यहाँ पर पैरासाइट्स क्या होते हैं, वो न्यूट्रिशन मिलती है उनको, लेकिन होस्ट को नुकसान होता है। ये चीज़ देखते हैं। इसमें एक चीज़ और जुड़ी होती है, कभी हम पढ़ते हैं कि ये हर्बीवोर्स से शुरू होता है। ज़्यादातर जो पैरासाइट्स होते हैं वो हर्बीवोर्स के अंदर होते हैं। इसीलिए जैसे ये शीप है तो क्योंकि सन रेडिएशन से तो कोई food chain ultimate source of energy जो है सन होती है, वहाँ से शुरू होता है, तो इसलिए ऐसे दिया है। तो कभी आप यहाँ से आगे से भी शुरू कर सकते हैं। प्रोड्यूसर जो वो ग्रास खाएंगी शिप्स, और शीप फिर अंडर लीवर फ्लूक रहते हैं। तो इस तरह का food chain, parasitic food chain मिलेगा। जहाँ क्या होगा, सन की रेडिएशन आएंगी, प्रोड्यूसर क्या खाएंगे, प्रोड्यूसर में आ गया कि एक ट्री पर कुछ बर्ड्स रहते हैं और बर्ड्स के बॉडी पर रहते हैं लाइस और टिक्स, जिनको बोलते हैं पैरासाइट्स। और इन पैरासाइट्स, लाइस और टिक्स के अंदर ही बहुत सारे बैक्टीरिया होंगे जिनको बोलते हैं हाइपर पैरासाइट्स। तो ये एक इम्पॉर्टेंट एग्जाम्पल है पैरासिटिक Food Chain की, और इसको ट्री इकोसिस्टम भी बोलते हैं कई बार हम, क्योंकि ट्री पर ये अप्लाई होता है। और ये हम पिरामिड ऑफ, ऑफ नंबर्स में जब वहाँ पर पढ़ते हैं वहाँ पर भी ये कुल जो है इकोलॉजिकल पिरामिड्स में भी ये पढ़ते हैं, इसको और पढ़ेंगे। तो करेक्टरिस्टिक्स ऑफ Food Chain क्या है फिर लास्ट, कि यहाँ पर रिपीटेड ईटिंग होती है Food Chain में, जिसमें एक ऑर्गेनिज्म खाता है दूसरे को और फिर उसको तीसरा खाता है। तो जनरली यहाँ पर क्या होता है, स्मॉलर ऑर्गेनिज्म को लार्ज ऑर्गेनिज्म खाते हैं, जनरली ऐसे होता है। यहाँ पर क्या होता है कि Food Chain में unidirectional flow of energy होती है, कि सन से आएगी एनर्जी ग्रीन प्लांट से, और ग्रीन प्लांट से हर्बीवोर फिर कार्निवोर्स। तो एनर्जी यूनिडायरेक्शनल फ्लो करती है हमेशा, ये भी याद रखना है। ये एक करेक्टरिस्टिक्स है Food Chain का। तो there are four और फाइव ट्रॉफिक लेवल्स होते हैं जनरली Food Chain में, और जितना Food Chain छोटा होगा उतने ही क्या एनर्जी ज़्यादा प्रोवाइड करेगा। तो जो क्या है कि short food chain are more significant होते हैं, ये चीज़ भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, करेक्टरिस्टिक्स होता है Food Chain का। और किसी भी Food Chain में हर एक ट्रॉफिक लेवल पे स्टेजेस पे 80 से 90%, लगभग 90% एनर्जी जो है लॉस्ट हो जाती है एज ए हीट। ये भी एक करेक्टरिस्टिक्स है Food Chain का। तो ओमनीवोर्स जो होते हैं Food Chain में वो एक से ज़्यादा ट्रॉफिक लेवल पर ऑक्यूपाई कर सकते हैं, प्रेजेंट हो सकते हैं, ये भी करेक्टरिस्टिक्स है Food Chain का। और Food Chain क्या करते हैं, यूनिक, यूनिक प्रॉपर्टी शो करते हैं बायो, बायोलॉजिकल मैग्नीफिकेशन की, कि जैसे जैसे, जैसे सपोज करो ये ग्रास है और फिर डियर और टाइगर, तो ग्रास में अगर हम कोई किसी तरह का पेस्टिसाइड डालते हैं और क्या होगा, लेकिन जब हम इसकी क्वांटिटी को मेज़र करेंगे तो जो पेस्टिसाइड की क्वांटिटी होगी टाइगर में ज़्यादा मिलेगी। तो जैसे जैसे Food Chain में हम बढ़ते जाते हैं, ऊपर की तरफ जाते हैं ट्रॉफिक लेवल में, तो कंसंट्रेशन ऑफ केमिकल बढ़ जाता है फूड, Food Chain में। हर ट्रॉफिक लेवल के बढ़ने के साथ उसको बोलते हैं बायो मैग्नीफिकेशन होना।
तो सिग्निफिकेंस क्या है Food Chain का, कि Food Chain क्या करते हैं, रोल प्ले करते हैं जिसमें एनर्जी और न्यूट्रिएंट्स क्या करते हैं, फ्लो करते हैं। दूसरे नंबर पर क्या होता है, क्या होता है, न्यूट्रिएंट्स का फ्लो होता है इसमें और एनर्जी की स-, न्यूट्रिएंट्स की साइकिलिंग होती है और एनर्जी का फ्लो होता है Food Chain में, एक चीज़ होती है। दूसरे नंबर डिकम्पोजिशन ऑफ मटेरियल होता है, खासकर जो बायोडिग्रेडेबल मटेरियल होता है उसका डिकम्पोजिशन जो है Food Chain में होता है। ये भी अगर ना हो तो प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है, तो ये भी Food Chain करता है, ये इंपॉर्टेंट स्टेप है। तीसरा जो है कि इकोलॉजिकल बैलेंस बना के रखता है, Food Chain की वजह से ही होता है कि it regulate the ecological balance, वो जिसकी वजह से पॉपुलेशन साइज़ जो है वो भी क्या रहती है, रेगुलेट होती है। तो इसमें एक एग्जांपल है, हम पहले इसको देख लें कि ग्रास को डियर खाएगा, डियर को टाइगर। सपोज करो अगर ग्रास ख़त्म होता है, हम ये देखते हैं तो डियर ख़त्म होंगे, टाइगर, ये तो हम देखते हैं, लेकिन फिर भी हम प्रोजेक्ट टाइगर पे क्या कर रहे हैं, क्यों जोर दे रहे हैं, तो उसका कारण ये है कि अगर टाइगर ख़त्म होते हैं तो जो हर्बीवोर्स हैं जैसे डियर, इनकी पॉपुलेशन क्या हो जाएगी, इनकी पॉपुलेशन बढ़ जाएगी। और जब इनकी पॉपुलेशन बढ़ेगी तो कंपटीशन इनके बीच में बढ़ जाएगा, तो अल्टीमेटली ग्रास पर प्रेशर पड़ेगा और ये ग्रास ख़त्म हो जाएंगे। जब ग्रास ख़त्म हो जाएगा तो अल्टीमेटली डियर या हर्बीवोर भी ख़त्म हो जाएंगे, पूरा का पूरा फूड, Food Chain ही ख़त्म हो जाएगा। इसलिए प्रोजेक्ट जो टाइगर हैं इसलिए इम्पॉर्टेंट हैं। तो जैसे आज मैं जैसे लेक्चर पढ़ा रहा हूँ तो इस समय जब मुझे पढ़ा है मैंने करंटली कि इंडिया में 51 टाइगर रिजर्व्स हैं, लेकिन जब आप लेक्चर तैयार करेंगे तो आपका क्वेश्चन आपके लिए ये है और आप कमेंट करके भी बताएंगे लेक्चर में कि इंडिया में कितने टाइगर रिजर्व हैं जनरली। तो ये आपके लिए क्वेश्चन है। Thank you all.